तो देखो दोस्तों, अगर आपको Realme narzo 30 4G लेना ही है तो पहले इस वीडियो को देख लो, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको इसकी सारी अच्छी बातें और सारी बुरी बातें सब बताने वाला हूँ, एकदम ऑनेस्टली, क्योंकि ये फ़ोन मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ इसलिए मैं बता पाऊँगा। इसलिए आप पूरा वीडियो देखिए, डिस्क्रिप्शन में टाइम स्टैम्प्स दे रहा हूँ ताकि आप डायरेक्ट वो चीज़ भी देख सको जो आपको देखना है। यहाँ पे ये जो बॉक्स है दोस्तों, इसके ऊपर आधी चीज़ें तो पहले ही मेंशन है। क्या क्या मेंशन है सारी चीज़ें देखेंगे। पहले यहाँ पे जो फालतू के बॉक्सेस पड़े हैं पुराने फ़ोन्स के, उनको साइड करेंगे और अपना बॉक्स जो हमारा है Realme narzo 30 उसको सिलेक्ट करेंगे। इसको रखते हैं साइड में और हमारा बॉक्स है ये नार्जो। यहाँ पे देख सकते हो रियलमी तो कहीं दिख ही नहीं रहा है। मेन नार्जो की ब्रांडिंग करता है ये Realme narzo वाली सीरीज़ के ऊपर। एक नार्जो पूरा अलग सीरीज़ आता है इनका, narzo 30 है ये, जो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बेहतर फ़ोन है। क्यों है वो सारी चीज़ें आपको बताऊँगा। ये बॉक्स जो है दोस्तों चार जी बी चौंसठ जी बी वाले वेरिएंट का है। अगर मैं इसको रियलमी 7 से कंपेयर करूं, जो कि मैंने अट्ठारह हज़ार का लिया था, जिस फ़ोन से ये वीडियो बन रही है अभी, इसके सारे features इसके अंदर आपको मिलेंगे कुछ को छोड़ के। मेन जो है हीलियो जी नाइन्टी फाइव, जो कि तगड़ा सबसे मेन फीचर है इस फ़ोन का, वो दोनों में आपको मिलता है narzo 30 के अंदर भी। और डिस्प्ले 90 हर्ट्ज़ की मिल जाएगी, सारी चीज़ें सेम है, बस क्या सेम नहीं है कैमरा, और इसका जो स्टोरेज और रैम है वो थोड़ी कम है, लेकिन इसका अलग वेरिएंट भी आता है six G B one twenty eight G B वाला। बॉक्स को कर दिया हमने अनबॉक्स। बॉक्स के अंदर आपको मिलेगा सिम इजेक्टर टूल, कुछ पेपर वर्क के साथ एक charger, और आपका जो फ़ोन है वो मिलेगा, और फ़ोन के साथ एक कवर भी मिलेगा। अब ये जो charger है दोस्तों, इसको देखते हैं पहले। charger है तीस वाट का फास्ट चार्जिंग। चार्जिंग का मैंने पूरा एक मतलब टेस्ट किया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, चार्जिंग टेस्ट वहाँ से आप देख सकते हो इस फ़ोन का। इस फ़ोन का overview देखेंगे, पीछे से डिज़ाइन एकदम बढ़िया है दोस्तों, कोई कमी नहीं देखने को मिलेगी आपको कि यहाँ पे ग्लास बैक नहीं है, प्लास्टिक आपको कोई कमी दिख रही है, ऐसा कुछ नहीं है। प्लास्टिक में इतना बढ़िया बढ़िया दे देते हैं ये लोग आजकल कि कमी महसूस नहीं होती। साइड में वॉल्यूम ब्रोकर्स और ऊपर sim tray, और नीचे की side charging jack, earphone jack और स्पीकर ग्रिल। सामने फ्रंट में एक पंच होल कैमरा, साइड में fingerprint सेंसर के साथ पावर बटन मिलता है। अब यहाँ से ये चीज़ जो हटा देते हैं, इसके ऊपर जो चिपकी हुई थी। और फ़ोन काफ़ी ज़्यादा शाइनी है। हमारा जो रियलमी 7 था उसका ब्लू इससे अलग है, ये वाला ब्लू मेरे को अच्छा लग रहा है दोस्तों। इसके ऊपर अगर आप ये कवर लगा लोगे तो सेफ्टी आपकी रहेगी, क्योंकि ये गिरने के बाद फूटने नहीं देगा आपके फ़ोन को। अब इसका जो sim tray है वो आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले एक एक चीज़ मैं बताऊँगा, मैंने आपसे प्रॉमिस किया है तो एक एक चीज़ देखेंगे इसकी। sim tray में क्या है दोस्तों, दो सिम और एक माइक्रो एसडी कार्ड आप लगा सकते हो, ये है sim tray, तो कोई दिक्कत नहीं है उसमें। लॉक स्क्रीन का टेस्ट करते हैं। लॉक स्क्रीन के आप देखोगे यहाँ पे तो फेस अनलॉक से अभी जो है मैंने फ़ोन को अनलॉक किया था, फिर से देखिए ये फेस अनलॉक से अनलॉक हो रहा है, एकदम से अनलॉक हो जा रहा है। ऊपर जो आप देखोगे जो लॉक का साइन बना हुआ है ये एकदम से अनलॉक हो जा रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा फास्ट है इसका फेस अनलॉक। fingerprint को चेक करेंगे अब। इसके बाद fingerprint में क्या है दोस्तों, यहाँ साइड में है और स्क्रीन जली हुई होनी चाहिए, मैंने ऐसा सेटिंग किया है इसके अंदर फर्म टच को हटा के। यहाँ पे देख सकते हो fingerprint भी नॉर्मल है, मतलब सभी फ़ोनों में फास्ट आता ही है आजकल, तो ये कोई बड़ी बात भी नहीं है।
कैमरे की बात करें तो कैमरे का मैं सैंपल आगे देने वाला हूँ। कैमरे के अंदर आपको सारी चीज़ें देखने को मिलता है, पोर्ट्रेट, 48 मेगापिक्सल का सेंसर और स्लो मोशन मोड, सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। फ्रंट में यहाँ पे 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया हुआ है, सोनी का सेंसर है और सेटिंग्स के अंदर आपको स्लो मो वगैरह जैसे कि मैंने बताया आप 4K भी रिकॉर्ड कर पाओगे। कैमरे में कोई कमी नहीं है। अभी आगे आपको सैंपल्स देखने को मिलेंगे। अबाउट फ़ोन में लेके जाऊँ आपको इसके तो देख सकते हो हीलियो जी नाइन्टी फाइव जो कि मेन है, बारह हज़ार पाँच सौ रुपये में सबसे सस्ता फ़ोन है हीलियो जी नाइन्टी फाइव वाला ये। तो गेमिंग के लिए बेस्ट फ़ोन है, आपको मैं रिकमेंड करूँगा। यहाँ पे बैटरी देख सकते हो इसकी पाँच हज़ार एम एच की जो बैटरी है वो किस तरीके से चार्ज होती है, इसका मैंने पूरा वीडियो किया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है वो देख लेना। अब देखते हैं इसके कैमरा सैंपल। ये जो फोटो है ये फ्रंट कैमरे से खींची थी मैंने, जो कि इसका 16 मेगापिक्सल का कैमरा है। और ये जो फोटो है ये बैक कैमरे से रूम के अंदर खींची हुई है, रूम का एक छोटा सा लाइट है उसकी मदद से। और ये जो फोटो है ये भी इसके बैक कैमरे से एक्स्ट्रा लाइट लगाई थी इसके अंदर, तो इससे आपका कैमरा का आइडिया हो जाएगा। दोस्तों बात करें डिस्प्ले की तो डिस्प्ले एमोलेड नहीं है इसकी, 90 हर्ट्ज़ की नॉर्मल एलसीडी वाली फुल एचडी डिस्प्ले है। तो उसके अंदर आपको कोई दिक्कत नहीं है। एमोलेड ना होने से आपका कुछ एक फ़ायदा ही होगा कि डिस्प्ले टूटेगी नहीं। एमोलेड डिस्प्ले मैंने जहाँ तक देखे हैं गिरने के बाद बड़ी जल्दी टूट जाते हैं। हाँ, वो थोड़े बैटरी लेस कंज्यूम करते हैं और वो ब्लैक्स वगैरह काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं, लेकिन ये एक उसका माइनस पॉइंट भी है कि एलसीडी डिस्प्ले के मुकाबले वो डिस्प्ले जल्दी टूट जाती है और टूटने के बाद तो पूरा ख़त्म हो जाता है। एलसीडी काम तो करता है कम से कम। तो ये चीज़ अपना ओपिनियन आप बताना आपको क्या लगा। और साउंड क्वालिटी वगैरह एकदम ज़बरदस्त है, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। ये gaming channel है हमारा चैंपियन टेरा गेमिंग, इसको आप सब्सक्राइब कर लेना। इसकी गेमिंग की टेस्ट की वीडियो आएगी बीजीएमआई और फ्री फायर की इसी चैनल पे। और आपको बताऊं दोस्तों तो इस फ़ोन के अंदर हीटिंग वगैरह का जो भी इशू है अगर है तो आपको इस गेमिंग टेस्ट में आपको मालूम चल जाएगा, तो वो ज़रूर देखना है, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा। तो आप बताओ दोस्तों आपको और क्या जानना है इस फ़ोन के बारे में, मैं ज़रूर कमेंट में रिप्लाई करूँगा अगर आपको और भी कुछ जानना है इसके बारे में तो।